हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे एडवांस ऑडिटिंग, जो आपके बीकॉम सेकेंड ईयर के लिए भी इंपॉर्टेंट है और बीकॉम थर्ड ईयर के लिए भी इंपॉर्टेंट है। इसके पहले मैंने ऑलरेडी 100 टू 120 प्लस क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आइए स्टार्ट करते हैं विद क्वेश्चन नंबर वन। पहला कहता है कि विनियोगों से आय से संबंधित प्रमाणक है लाभांश अधिपत्र, नीलमकर्ता का विवरण, ब्याज प्राप्ति की रसीद की विनियोग खाते। तो विनियोग से आय जो संबंधित प्रमाणक है वो किससे है? नीलमकर्ता का विवरण से है। एक बात और कि इसके पहले मैंने ऑडिटिंग से पूरा थ्योरी सेशंस जो है मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं कि ऑडिटिंग क्या होती है, ऑडिटिंग की नीड्स क्यों है, ऑडिटिंग कितने टाइप्स होते हैं, ऑडिटिंग में एरर्स क्या होते हैं, ऑडिटर कौन करता है, इन सारे पे रिलेटेड वीडियोस अपलोडेड हैं। जिनका भी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है उसे जाकर जरूर देखें। आते हैं क्वेश्चंस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रेताओं के सारांश पत्र, रोकड़ का विवरण पत्र, कैश मेमो की मेमो आदि प्रमाणक किससे संबंधित है? देनदारों, लेनदारों, नगद बिक्री की उधार बिक्री। तो ये सारे जो सारांश पत्र हैं, रोकड़ का विवरण पत्र, कैश मेमो, ये सारे रिलेटेड हैं हमारे नगद बिक्री से। नेक्स्ट है, प्राप्त रोकड़ रसीद का प्रतिरूप, बिल बट्टा बही, पासबुक आदि किसके प्रमाण में काम में लाए जाते हैं? तो नगद बिक्री, नगद क्रय, प्राय बिल की देय बिल। तो ये किससे रिलेटेड है? नगद क्रय से। भुगतान की वास्तविकता का सही अर्थ यही है कि भुगतान उसके उचित पात्र को प्राप्त है। यह कथन है J R Batliboi, R C Bose, Longster के डॉक्टर एन एल शर्मा। तो ये जो स्टेटमेंट रिलेटेड है, ये जो डेफिनेशंस दी गई है वो किसने दी है? आर सी आर बी बोस ने। निम्न में से किस पुस्तक में मूल सुधार के लेखे किए जाते हैं? जर्नल में, बही खाते में, क्रय पुस्तक में कि विक्रय पुस्तक में? तो ये जो किसमें किए जाते हैं? जर्नल में। पहला ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, वेतन भुगतान अधिकृत है, उसकी जांच के लिए यह देखना आवश्यक है कि वेतन का भुगतान कार्यालय समय में हुआ है, वेतन भुगतान वेतन समय में लिखा गया है कि वेतन पुस्तक पर उत्तरदायी अधिकार के हस्ताक्षर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो वेतन भुगतान अधिकृत है उसकी जांच के लिए हमें क्या देखना आवश्यक है कि वेतन पुस्तक पर उत्तरदायी अधिकार के सिग्नेचर है कि नहीं। तो इसलिए तीसरा ऑप्शन हो जाएगा सही। किसी फर्म के द्वारा बड़े भुगतान करने का सर्वोत्तम तरीका कौन सा है? नकद भुगतान, चेक द्वारा भुगतान, रेखांकित चेक द्वारा भुगतान की विनिमय पत्र द्वारा भुगतान। तो अगर हम किसी फर्म के द्वारा हम बड़ा कोई भुगतान कर रहे हैं तो वो सबसे बेस्ट जो तरीका है वो कौन सा है? रेखांकित चेक द्वारा भुगतान, इसलिए तीसरा ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, कार्यालय किराए के प्रमाणन में यदि शक हो तो वास्तविक भुगतान की जांच की जाती, प्रमाणकों को देखकर, रोकड़े से पूछकर, भूपति से पत्र व्यवहार करके, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कार्यालय किराए के प्रमाणन में यदि शक हो तो उसका वास्तविक जो भुगतान की जांच वो किसके द्वारा की जाती है? भूपति से पत्र व्यवहार करके। प्रमाणकों की जांच करना किस कार्य क्षेत्र में आता है? नेतृत्व जांच, प्रमाणन, अंकेक्षण के उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो प्रमाणकों की जो जांच होती है, चेकिंग होती है, वो प्रमाण प्रमाणन के कार्य क्षेत्र में आता है। नेक्स्ट है, आंतरिक अंकेक्षण के कार्यक्षेत्र का निर्धारण किया जाता है अंशधारियों के द्वारा, प्रबंधकों के द्वारा, कंपनी अधिनियम 1956 के प्रावधानों द्वारा कि उपयुक्त सभी के द्वारा। जो आंतरिक अंकेक्षण है, इंटरनल जो ऑडिटिंग है, वो होता है प्रबंधकों के द्वारा ही उसका कार्यक्षेत्र निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट है इंटरनल ऑडिट है। आंतरिक अंकेक्षण क्या है? आंतरिक अंकेक्षण का नियंत्रण का अंग है। आंतरिक निरीक्षण से व्यापक, आंतरिक नियंत्रण के समान की आंतरिक नियंत्रण से संबंधित नहीं। तो इंटरनल ऑडिट जो है आंतरिक नियंत्रण का अंग है। आंतरिक नियंत्रण है इंटरनल कंट्रोल, आंतरिक निरीक्षण का एक भाग है, आंतरिक अंकेक्षण का एक भाग, प्रबंधक द्वारा नियंत्रण की संपूर्ण व्यवस्था की उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इंटरनल जो कंट्रोल है बेसिकली ये प्रबंधन द्वारा नियंत्रण की क्या है, एक संपूर्ण व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब अंकेक्षण नियमित अथवा अनियमित अंतरकाल पर वर्ष भर चलता रहता है तब उसे क्या कहा जाता है? आंतरिक अंकेक्षण, आंतरिक अंकेक्षण, चालू अंकेक्षण की वैधानिक अंकेक्षण। तो जब अंकेक्षण जो है नियमित और अनियमित अंतरकाल से वर्ष भर जब चलता है तो उसे हम चालू अंकेक्षण कहते हैं। प्रबंधक अंकेक्षण की योग्यता है बीकॉम, प्रबंध कार्य में दक्ष, लागत लेखों का ज्ञान के उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो प्रबंधक अंकेक्षक की जो क्वालिफिकेशन होती है वो क्या होती है? प्रबंध कार्य में दक्ष, इसलिए दूसरा ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट, अब प्रबंध अंकेक्षण प्रत्येक संस्था में अनिवार्य है, ऐच्छिक है, उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो प्रबंध अंकेक्षण होता है हर संस्था के लिए क्या है? ऐच्छिक है, इसलिए बी ऑप्शन हो जाएगा सही। प्रबंध अंकेक्षण का ऑब्जेक्ट है, उद्देश्य है प्रबंधकीय योग्यता की जांच, भावी खतरों की पहचान, व्यवसाय की ताकत का विश्लेषण के उपयुक्त सभी। तो जो प्रबंध अंकेक्षण का ऑब्जेक्ट होता है उसमें से ये क्या हो जाएंगे? तीनों हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा सही, उपयुक्त सभी। प्रबंध अंकेक्षण का अर्थ है खातों में वित्तीय लेन देनों की जांच करना, प्रबंधकों को पारिश्रमिक की जांच करना, प्रबंधकीय नीति पद्धतियों एवं कार्य निष्पादन की जांच करना है कि उक्त सभी की जांच करना। तो प्रबंध अंकेक्षण का कार्य यही होता है कि ऑप्शन तीसरा हो जाएगा कि जो प्रबंधकीय नीतियां हैं, जो पद्धतियां हैं, उस निष्पादन की क्या करना, जांच करना, इसलिए तीसरा आंसर हो जाएगा सही। अंशधारियों के लाभांश संबंधी अधिकार के लिए अंकेक्षक को देखना चाहिए कंपनी के पार्षद नियम, कंपनी के अंतर नियम, कंपनी का प्रविवरण, कंपनी के सदस्यों का रजिस्टर। तो अंशधारियों के द्वारा जो लाभांश होता है उसका अधिकार के लिए अंकेक्षक को क्या देना चाहिए, देखना चाहिए, ऑप्शन डी हो जाएगा कंपनी के सदस्यों का रजिस्टर।
नेक्स्ट, अंकेक्षक को सूचना एवं स्पष्टीकरण मांगने का अधिकार है कंपनी के अंशधारियों से, कंपनी के पिछले अंश अंकेक्षकों से, कंपनी के अंशधारियों से, अधिकारियों से और कंपनी के कर्मचारी से। तो जो अंकेक्षक को जो सूचना और स्पष्टीकरण से एक्सप्लेनेशन जो मांगने का अधिकार है वो किससे है? कंपनी के जो अधिकारी होते हैं उससे। कंपनी अंकेक्षक का कर्तव्य है कि वो अपना प्रतिवेदन दे कंपनी के संचालकों को, केंद्रीय सरकार को, कि कंपनी के सदस्यों को, कंपनी के ऋण पत्रधारी को। तो जो कंपनी अंकेक्षक का कर्तव्य यही होता है कि वह अपना प्रतिवेदन कंपनी के सदस्यों को दे। नेक्स्ट, अंकेक्षण नोटबुक में क्या शामिल होता है? संदर्भ के लिए तिथियां, किए गए कार्य का विवरण, अप्राय अपूर्ण प्रमाणकों की सूची की उपयुक्त सभी। तो अंकेक्षण जो नोटबुक होता है उसमें क्या होता है? तीनों चीज शामिल होती हैं। संदर्भ के लिए जो नीतियां होती हैं, किए गए कार्य का विवरण भी, आप प्राय अपूर्ण प्रमाणकों की सूची उपयुक्त सभी। सरकारी अंकेक्षण से आशय सरकारी विभागों के खातों का अंकेक्षण, विधि के उपलब्धों के अंतर्गत अंकेक्षण, सरकार द्वारा नियुक्त व्यक्तियों के द्वारा कंपनियों का अंकेक्षण के उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो आ, सरकारी अंकेक्षण से आशय क्या है कि सरकारी जो विभागों के खातों का अंकेक्षण, तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही। इंटेंसिव ऑडिट से आशय किससे है? प्रत्येक मद का अंकेक्षण, कुछ मदों का गहन अंकेक्षण, देय पर चयन की गई मदों का अंकेक्षण कि प्रत्येक मद का विस्तृत अंकेक्षण। तो जो इंटेंसिव ऑडिट होता है उससे मतलब ये होता है कि कुछ पदों का क्या होता है, गहन अंकेक्षण, ऑप्शन बी हो जाएगा सही। नेक्स्ट, अंकेक्षण का मुख्य उद्देश्य है संस्थान की स्थिति को सत्य एवं उचित बताना, छल कपट की को खोजना एवं रोकना, अशुद्धियों का सुधार करना, अशुद्धियों को ढूंढना। तो अंकेक्षण का बेसिकली मेन ये होता है छल कपट को खोजना एवं उसे रोकना, एरर्स और फ्रॉड को क्या करना, रोकना। नेक्स्ट, अंकेक्षण रिपोर्ट किसको प्रस्तुत की जाती है? रजिस्ट्रार को, साधारण सभा में, सचिव को, प्रबंधकों को। तो जो अंकेक्षण जो रिपोर्ट है बेसिकली किसको रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है? साधारण वो सभा में। नेक्स्ट, अंकेक्षक संतुष्ट होने पर जो रिपोर्ट देता है उसे कहते हैं स्वच्छ रिपोर्ट, मर्यादित रिपोर्ट, आंशिक रिपोर्ट की अंतिम रिपोर्ट। तो जो अंकेक्षक जब वो संतुष्ट हो जाता है, सेटिस्फाई हो जाता है, तो वो रिपोर्ट देता है स्वच्छ रिपोर्ट को। नेक्स्ट है, अंकेक्षक असंतुष्ट होने पर जो रिपोर्ट देता है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, जब सब सब संतुष्ट रहता तो उसे हम स्वच्छ रिपोर्ट कहते हैं। अब जब असंतुष्ट रहता तो उसे हम क्या कहते हैं? स्वच्छ रिपोर्ट, मर्यादित रिपोर्ट की आंशिक रिपोर्ट की अंतिम रिपोर्ट, तो वो होता है मर्यादित रिपोर्ट। अंकेक्षण कार्यक्रम में अंकेक्षण संबंधी कार्य की योजना किसके द्वारा बनाई जाती है? लेखांकन संबंधी स्टॉक, अंकेक्षण संबंधी स्टॉक के संचालक मंडल की प्रबंधक निर्देशक। तो जो अंकेक्षक जो कार्यक्रम है उसमें अंकेक्षण संबंधी कार्य की योजना वो अंकेक्षण संबंधी स्टॉक के द्वारा बनाई जाती है। प्रमाणन का उद्देश्य है लेखों की शुद्धता एवं सततता प्रमाणित करना, व्यापार से संबंधित एवं असंबंधित लेखों का ज्ञान और लेखों का अधिकृत होने का ज्ञान। तो जब प्रमाणन का ऑब्जेक्टिव यही होता है कि वो शुद्धता एवं वेरीफाई वेरीफाई करे तो तीनों ऑप्शन हो जाएंगे इसमें सही, उपयुक्त सभी। परीक्षण जांच से निहित है, टेस्ट चेकिंग से निहित है, केवल कुछ ही मदों का विस्तृत जांच, प्रत्येक मद की जांच, मदों के आदर्श नमूनों की जांच की प्रत्येक मद की गहन। तो टेस्ट चेकिंग जो होता है उसमें मदों के आदर्श नमूनों की जांच होती है। अंकेक्षण के लिए कामकाजी कागजों वर्किंग पेपर्स का प्रयोग आवश्यक है क्योंकि वह एक वैधानिक आवश्यकता है। सहायकों के कार्य पर निगरानी रखने में सहायक होते हैं, संस्थान के स्वामी के लिए आवश्यक होते हैं और अंकेक्षक के लिए हितकर होते हैं। तो जो ऑडिटिंग वर्किंग पेपर्स होते हैं उसके इम्पोर्टेंस इसलिए है क्योंकि अंकेक्षक के हितकर होते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। हिसाब की पुस्तियों में कपटपूर्ण अशुद्धि की जाती लेखाकर द्वारा, लिपिकों द्वारा, प्रबंधक या अन्य उत्तरदायी अधिकारी द्वारा की अंशधारी द्वारा। तो हिसाब की पुस्तकों में जो कपटपूर्ण अशुद्धि हो जाती है, जो एरर हो जाती है, उसमें प्रबंधक या अन्य उत्तरदायी अधिकारियों द्वारा होती है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो I hope you I hope you आप लोग को इतना क्वेश्चन समझ में आया होगा और जिन्होंने वीडियो नहीं देखा प्रीवियस वीडियो उसे आप जरूर देखिए और सारे सब्जेक्ट्स पे हमारे वीडियो अपलोडेड हैं, ठीक है, चाहे वो थ्योरी से रिलेटेड है और एमसीक्यू से रिलेटेड है। Okay, thank you.